अगले सवाल के लिए अरिहंत 55 हमारे साथ चुड़े हुए हैं और पूछ रहे हैं उजीवन स्मॉल फाइन्स बैंक पर 55 रुपे की इनकी खरीद है क्या करें अगर हम बात करें तो लिए चाट पैटर्न देखने को मिल रहा है काफी बैरिश पैटर्न में सभी इंपर्टन मुहीं जाग जिसके भी नीचे ट्रेड कर रहे हैं प्रिविएस्ली मार्च महिने में हमने देखा था कि अगर हम ज्यान में रखे तो स्टॉक अभी 44 रुपीज क काफी बड़ा स्टॉप लोज है 40 रुपीज के स्टॉप लोज के साथ इनको होड़ रखना चाहिए अधर 40 ब्रेक करें तो फिर इक बार के लिए एक दो साल के लिए क्या करने चाहिए इसको एक-दो साल के लिए आपने लिया हुआ हुआ है चलिए ठीक है सौरब आपके पास आउंगी नजरिया थोड़ा सा इनका लंबा है 54-13 इनकी बाइंग प्राइस है परिखाए दे रही है लेकिन उसके अलावा इतना लंबा रुखना क्या सही होगा या कहीं और मूव हो जाएंगे अगर यह चाहें तो पैसे को शिट कर सकते हैं जैसे कि आप यून बैंक में या इंडियन बैंक में वो दोनों काफी अच्छे बैंक रह सकते हैं आगले एक दो साल के तो इससे एक्जिट कर लीजे वो जीवन स्मॉल फानांस बैंक से और इसके लावा यूनियन बैंक अच्छे